हेलो एवरिवन, वेलकम टू दा ब्रेनो स्वेयर इंडिया और रशिया के बीच S-400 डिल होने के बाद से ही भारत के दुश्मनों की मुश्किले बढ़ गई हैं S-400 के इंडिया में आते ही हमारी बोर्डर्स पहले से काफी जादा सुरक्षित हो जाएंगी S-400 तुन्या का सबसे अच्छा Air Defense System माना जाता है कुछ समय पहले चाइना ने रशिया से S-300 खरीदा था जैसा की S-400 और S-300 के नाम से ही पता चल रहा है की S-400, S-300 से कहीं जादा बहतर है सो S-400 मिलने के बाद इंडिया के पास चाइना से बहतर Air Defense System होगा लेकिन रशिया के प्रेजिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने हालि में एक बयान दिया है जिसमें पुतिन ने बताया है कि रशिया Antisil Defense System बनाने में Türk Chica की मदद कर रहा है इस सिस्टम के जरीए बैलस्टिक मिसाइल लॉंच के बारे में काफी पहले ही चेतावनी मिल जाएगी अभी तक ये सिस्टम केवल युएस से और रिश्या के पास ही था पर अब रूस की मदद से चायना के पास भी एक कमाल का सिस्टम आने वाला है इस सिस्टम में जमीन पर लगे रडार और स्पेस में मौझूद सेटलाइट की मदद ली जाती है अगर कोई कंट्री चायना के उपर मिसाइल से अटेक करने की कोशिश करेगी तो ये एंटी मिसाइल डिफेंस सिस्टम उस मिसाइल के चायना पहुचने से बहुत पहले ही मिसाइल के बारे में पूरी जानकारी चायना को दे देगा इस सिस्टम के आने के बाद चायना की ताकत कई गुना बढ़ जाएगी चायना के इस नए एर डिफेंस सिस्टम से निपटने के लिए इंडिया को क्या कदम उठाने चाहिए अपने विचार कमेंट करकर जरूर बताएं सो इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में